अस्सलाम वालेकुम। चलिए आज के इस वीडियो की शुरुआत करते हैं और समझते हैं उर्दू का अगला चैप्टर, चैप्टर नंबर 17। चैप्टर का नाम है Manajire qudrat और ये एक nazm है। nazm किसे कहते हैं? nazm को हिंदी में बोला जाता है कविता और इंग्लिश में बोला जाता है पोएम। ठीक है, यानी कि पोएम और कविता जो आप लोग सुनते हैं उसी को उर्दू में क्या बोलते हैं लोग? nazm. और उर्दू में nazm का मानी होता है मोती पिरोना, यानी कि जिस तरीके से धागा में मोती को पिरोया जाता है बिल्कुल उसी तरह किसी भी मौजू पर, किसी भी टॉपिक पर सलीक़े के साथ, यानी कि कायदा कानून को फॉलो करते हुए सलीक़े के साथ लिखना सजा कर क्या बोला जाता है? nazm कहलाता है। ठीक है, उसमें कायदा कानून को फॉलो करना पड़ता है और अच्छे अच्छे खूबसूरत लफ्ज़ों का इस्तेमाल करना पड़ता है, उसी को बोलते हैं हम लोग कविता, पोएम और उर्दू में nazm. ठीक है, और ये एक nazm है, ये समझ में आ गया। इस nazm के यानी कि इस चैप्टर के जो राइटर है, लेखक है, वो है Chakbast. मुसन्निफ़ कौन है? Chakbast. ज़रा इनके बारे में समझ लेते हैं। Chakbast का पूरा नाम है panditbarjnarayan। ठीक है, ये तखल्लुस रखते थे Chakbast. ये Chakbast क्या है? तखल्लुस है, यानी कि ये अपने शेर में जो नाम इस्तेमाल करते हैं वो क्या इस्तेमाल करते हैं? Chakbast. इनका तखल्लुस है Chakbast. ठीक है, इनकी पैदाइश यानी कि जन्म हुआ था 1882 ईस्वी को यूपी के फैज़ाबाद में। ठीक है, ये याद रखना है। लेकिन Chakbast के आबा अजदाद लखनऊ से ताल्लुक़ रहते, रखते थे, इसलिए Chakbast भी बचपन में लखनऊ चले गए। मतलब इनका जो पैदाइश हुआ था वो 1882 ईस्वी में यूपी के फैज़ाबाद में हुआ था, लेकिन इनके आबा अजदाद हैं यानी कि बाप दादा हैं, ठीक है, दादा परदादा, वो ताल्लुक़ कहाँ से रखते थे? लखनऊ से। इसीलिए बचपन में ही कहाँ चले गए? लखनऊ चले गए और वहीं से इब्तदाई तालीम हासिल की, लखनऊ से ही, मतलब प्रारंभिक शिक्षा हासिल की। फिर वो अवेकनिंग कॉलेज में दाखिला लिया, एडमिशन लिया और उसके बाद 1905 ईस्वी में बीए पास कर ली और 1908 ईस्वी में वकालत का इम्तहान भी पास कर लिया। फिर वो वकालत करना शुरू कर दिए, वही वकील बन गए। ठीक है, और वकालत करना शुरू कर दी और रफ्ता रफ्ता वो वकालत में बहुत ही ज़्यादा मशहूर होने लगे और मशहूर भी हो गए। शायरी का उनका बचपन से ही शौक़ था और वो शायरी किया भी करते थे और आतिश, गाल, मिर्ज़ा गालिब और अनीस, इन सब के क्या थे, मतलब उनको कॉपी ये किया करते थे, शिदाई थे। ठीक है, 9-10 साल की उम्र में पहली गज़ल भी इन्होंने लिख दी थी Chakbast ने। और फिर उन्होंने जब गज़ल लिखा तो मुड़ कर भी नहीं देखा कि मुझे क्या क्या करना है, बस उन्होंने सोच लिया कि गज़ल और शेर व शायरी ही करना है बस। ठीक है, और 1926 ईस्वी में एक मुकदमे के सिलसिले में रायबरेली गए और कामयाबी भी हासिल हुई। मतलब 1926 ईस्वी में कोई केस था, उसको वकील बनकर गए उस केस को सुलझाने के लिए, तो वहाँ पर कामयाबी, उस केस को जीत गए। ठीक है, लेकिन केस जीतने के बाद जब उसी दिन लखनऊ जाने के लिए स्टेशन पर आए ट्रेन पर बैठे थे, यानी कि उसी दिन अपने घर लखनऊ आने के लिए वो स्टेशन पर आए, ट्रेन पर बैठे थे, तो वहीं पर दिमाग पर फालिज का हमला हो गया और ज़ुबान बंद हो गई। यानी कि जब वो ट्रेन पर बैठे थे घर जाने के लिए, लखनऊ जाने के लिए, तो वहीं पर उनके दिमाग पर क्या मार दिया, फालिज मार दिया और उनकी ज़ुबान बंद हो गई। उनका इंतकाल हुआ सात बजे शाम को स्टेशन पर ही। अब ये हो गया आप लोगों के Chakbast के बारे में कुछ डिटेल्स, मुसन्निफ़ के बारे में समझ गए। अब चलिए ज़रा समझते हैं nazm की तरफ और उसको बहुत अच्छे तरीके से समझते हैं। Manajire qudrat का क्या मतलब होता है, ये सारी चीज़ें इसका खुलासा करते हैं। देखिए nazm का क्या नाम है, Manajire qudrat. इसका पहले मतलब समझिए क्या होता है। कुदरत का मतलब होता है नेचर, प्रकृति, और मनाजिर का मतलब, मनाजिर एक जमा लफ्ज़ है, यानी कि ये प्लूरल है। इसका जो सिंगुलर लफ्ज़ होता है ना वो होता है मंज़र, यानी कुदरत का मंज़र इस चैप्टर में, इस nazm में आप लोगों को देखने को मिलेगा, मतलब प्रकृति का दृश्य देखने को मिलेगा, ठीक है। और ये कहाँ का दृश्य देखने को मिलेगा आप लोगों को, देहरादून का, क्योंकि ये nazm लिखने से पहले जो हमारे Chakbast साहब हैं ना, वो देहरादून का सफ़र कर रहे थे और रास्ते में उन्हें पहाड़, झील, झरने दिखाई दिया, पेड़ पौधे, हरे भरे जंगल दिखाई दिए और उससे वो बहुत ज़्यादा मोटिवेट हुए, अट्रैक्ट हो गए और उसी से मोटिवेट होकर उन्होंने ये nazm लिख दिया, वहाँ की प्रकृति को दिखा दिया, मतलब वहाँ की कुदरत का मंज़र को दिखा दिया, ठीक है। उसे बहुत ज़्यादा मोटिवेट होकर और उसी के बारे में ये जो Chakbast थे इस nazm में लिख रहे हैं। सबसे पहले वो क्या लिख रहे हैं, देखिए, फ़ज़ाए कोह में ऐसी हवा समाती है, बसर की रूह को राहत की नींद आती है। इस पहले लाइन में जो Chakbast है वो कहना चाहते हैं कि जो पहाड़ी इलाका होता है वहाँ पर ऐसी हवा समाती है, मतलब ऐसी हवा चलती है कि बसर की रूह को, यानी कि इंसान की रूह को राहत की नींद आती है, ठीक है। देखिए कितना अच्छा तरीके से वो, मतलब इस nazm में कितना अच्छे तरीके से लफ्ज़ों को सजा कर लिखा है, ठीक है। दूसरे लाइन में क्या बोल रहे हैं Chakbast साहब, बस एक आलम हूँ चार समत तारी है, ना शोर व शर है ना दुनिया की आहवज़ारी है। बोल रहे हैं वहाँ पर चारों तरफ सन्नाटा है, हर जगह वीरानी छाई हुई है, चारों तरफ शांति है, ना शोर है ना शर है। जिस तरह दुनिया में चारों तरफ शोर मचता है गाड़ियों की और मतलब लोगों की आवाज़ें सुनाई देती है, रोने की, गड़गड़ाने की, ऐसा कुछ भी नहीं है, वहाँ पर बिल्कुल शांति है, ठीक है। फिर क्या देखिए आगे लिख रहे हैं, असर दिखाता है कुदरत का नगमा दिलगीर, शजर हजर से टपकती है राग की तासीर। मतलब बोल रहे हैं कि ऐसा लगता है कि वहाँ पर जो कुदरत है, नेचर है, वो नगमा गा रहा है। कुदरत क्या कर रहा है, नगमे को सुना रहा है और वो जो नगमा है दिल को छू जा रही है, मतलब जो नगम कुदरत नगमा सुना रहा है वो दिल तक पहुँच जा रही है और दिल को बहुत ही सुकून मिल रहा है। पत्थर, पेड़ यानी कि शजर और हजर, शजर का मतलब क्या होता है पेड़, और हजर का मतलब होता है पत्थर, ठीक है। तो ऐसा लग रहा है कि पेड़ पत्थर भी क्या कर रहे हैं, नगमे सुना रहे हैं और वहाँ पर एक अजीब तरह का सुकून मिल रहा है वहाँ पर जाने के बाद। मतलब वो बोल रहे हैं कि वहाँ पर अलग ही तरीका सुकून है। वहाँ पर जाने के बाद हर एक एक टेंशन को आप भूल जा रहे हैं, ठीक है। आगे देखिए, यह राग वह है जो मिज़राब का असीर नहीं, यह हर्फ कान के पर्दों में गोशागिर नहीं। मतलब ये बोल रहे हैं इस लाइन में, Chakbast बोल रहे हैं कि ये राग वह है जो मिज़राब का असीर नहीं। मिज़राब मतलब समझते हैं म्यूज़िकल इंस्ट्रूमेंट होता है, जो गिटार, तबला, ढोलक, ये जिससे क्या निकलता है, राग निकलता है। तो बोल रहे हैं कि ये वो राग नहीं है जो गिटार तबला से निकलता है, ये नेचर का राग है, मतलब ये कुदरत का राग है, कुदरत का गाना है जो नगमा सुना रही है। ये ऐसा नहीं है कि कान में जाकर समा जाए, ये ये वही सुनेगा उसे दिल गदाज़ है जिसका, हो दिल में सोच तो रग रग में साज है उसका। मतलब बोल रहे हैं इस नगमे को, इस गाने को, इस राग को सिर्फ वही सुन सकता है जिसका दिल क्या हो, गदाज़ हो, मतलब जिसका दिल नरम दिल हो, मुलायम दिल हो, सिर्फ वही सुन सकता है इन सभी चीज़ों को, इन सभी चीज़ों को वही सिर्फ देख सकता है। और जिसके दिल में साज हो यानी सोज हो, यानी कि जिसके दिल में जलन हो वो इन चीज़ों को कभी नहीं, जिसके दिल में नफ़रत हो वो इन सभी चीज़ों को कभी नहीं सुन सकता है और कभी नहीं महसूस कर सकता है, ठीक है। हरीम ख़ास में कुदरत की बारियाबी थी, निगाह शौक़ में एक शान बेहिजाबी थी। इसमें बोल रहे हैं कि कुदरत चाहती थी, हरीम का मतलब इसमें लिया गया है दुनिया, ठीक है, दुनिया को बोला। कुदरत चाहती थी कि लोग मुझे देखें, ठीक है, लोग मुझे देखें, निगाह शौक़ में एक शान बेहिजाबी थी, मतलब वो उसका निगाह शौक़ था कि वो बेपर्दा हो, वो वो चाहती थी कि दुनिया मुझे देखे, लोग मुझे देखें, और इसीलिए कुदरत ने इन सभी चीज़ों को बनाया और इस बात का एहसास दिलाने की कोशिश की कि देखो अगर ये सारी चीज़ें इतनी खूबसूरत है तो इसका बनाने वाला कितना खूबसूरत होगा, मतलब इसको खुदा ने बनाया है तो जो जब इतने अच्छे वो कुदरत को बना सकते हैं तो सोचिए वो कितने खूबसूरत होंगे, ठीक है। आगे देखिए क्या बोल रहे हैं, शरीक जाँ थी वज़े कदीम कुदरत की, आया थी संग व सज़र से कशिश मोहब्बत की। मतलब बोल रहे हैं एक ज़माने से इस दुनिया से इस कुदरत का क्या है, ताल्लुक़ है, रिश्ता है, मतलब इस कुदरत का और इस दुनिया से एक अलग ही क्या है, मोहब्बत है, कशिश की मोहब्बत है, जो पेड़ पत्थरों से भी ये रिश्ता को दिखाता है। मतलब झरने को बता रहे हैं कि झरने बहुत ही ज़माने से ये चलते आ रहे हैं, हवाएँ ये चलती ही आ रही हैं, ठीक है। बोल रहे हैं शराब इश्क, यहाँ पर इस लिखा गया है, यहाँ पर रहना चाहिए इश्क, मिसप्रिंट हो गया है लेकिन कोई दिक्कत नहीं है। शराब इश्क हकीकी से था हर एक सरशार, सज़र था कोह था चश्मा था या यह मश्ते गबार। मतलब बोल रहे हैं कि पेड़ था, पहाड़ था, झरना था और हाथ में रखी हुई मिट्टी भी थी। ये सब क्या थे? इसके हकीकी के शराब में, शराब पीकर नशे में थे। मतलब ये भी क्या चाहते थे? ये भी चाहते थे कि मतलब कुदरत को हम देखें, ये भी चाहते थे कि खुदा को हम देखें कि अगर हम लोगों को बनाने वाला मतलब इतना अच्छा बना सकता है तो उसके बनाने वाला कितना अच्छा होगा, है कि नहीं। आगे देखिए, दरख्त व को है क्या ज़ात पाक इंसान क्या है, तयूर क्या है, हवा क्या है, अब्र बारा क्या है। मतलब बोल रहे हैं कि दरख्त क्या है, यानी कि पेड़ क्या है, पहाड़ क्या है, कोह मतलब होता है पहाड़, तो पहाड़ क्या है, इंसान की ज़ात पाक क्या है, परिंदे क्या है, ठीक है, हवा क्या है, बरसने वाली बारिश क्या है, ये कुछ भी नहीं है। ये मौज हस्ती बेदार के अनासिर है, सब एक काफ़िला शौक़ के मुसाफिर है। मतलब बोल रहे हैं ये जितनी भी चीज़ें हैं, पेड़ पेड़, पहाड़, दरख्त, इंसान, परिंदे, हवा, ठीक है, बरसने वाला बारिश, ये जितनी भी है यह मौज हस्ती बेदार के अनासिर है। मतलब ये एक तरीके के लहर का पार्ट है, अंग है, जो कि एक मतलब कहीं से शुरू हुआ था और इनको कहीं चले जाना है, ठीक है। ये सभी एक ही काफ़िले के मुसाफिर हैं, यानी कि एक ही काफ़िला है और ये जितने भी हैं दरख्त, पहाड़, इंसान, मतलब परिंदे, ये जितने भी हैं ये वो उसी काफ़िले के मुसाफिर हैं और इनको एक ना एक दिन कहीं चले जाना है, ठीक है। फिर क्या बोल रहे हैं, यह दिल के टुकड़े हैं कुदरत के, उनमें बेर बेर नहीं, सब एक गोद के पाले हैं, कोई गैर नहीं। मतलब बोल रहे हैं ये कुदरत के दिल के टुकड़े हैं, कुदरत का इनसे लगाव है, ठीक है, सब एक ही गोद के पाले हैं, ठीक है। इन्हीं से नग़मा कुदरत है औज़े व पस्ती में, सब एक साज के पर्दे हैं बज़्म हस्ती में। मतलब बोल रहे हैं कि इस दुनिया में जितनी भी चीज़ें हैं और जितनी भी चीज़ों में खूबसूरती है वो सिर्फ़ और सिर्फ ये कुदरत के वजह से है, कुदरत का करिश्मा है, ठीक है। आगे देखिए क्या बोल रहे हैं, जुदा किसी से भी हस्ती का अपने राज नहीं, कुछ आबसार में और हम में इम्तियाज़ नहीं। मतलब बोल रहे हैं कोई किसी से अलग नहीं है, सब मिले जुले हुए हैं, ठीक है। कुछ आबसार में यानी कि झरने में और हम में कोई इम्तियाज़ नहीं है, कोई फ़र्क नहीं है। हम जिस्म खाक यहाँ, उसका जिस्म पानी है, जो रूह हम में है उसमें वही रवानी है। मतलब बोल रहे हैं किसी में कोई अंतर नहीं है, कोई अलग अलग नहीं है, सब एक दूसरे के लिए मिले हैं, ना झरना में झरना में और हम में कोई भी अंतर नहीं है। बस इतना अंतर है कि हमारा जो जिस्म बना हुआ है वो मिट्टी से बना हुआ है और जो झरना का जिस्म बना हुआ है वो किससे बना हुआ है, पानी से बना हुआ है। लेकिन दोनों का मंजिल एक ही है, मतलब हम भी आगे की तरफ बढ़ते हैं और झरना भी क्या होता है, आगे की तरफ बढ़ता है, चलता रहता है, ठीक है। ये लास्ट शेर था जो मैं आप लोगों को बता दी। लीजिए ये हो गया आप लोगों का nazm कंप्लीट। कितने अच्छे और ख़ूबसूरत तरीके से उन्होंने देहरादून की पहाड़ियों, झरनों और वहाँ के पेड़ पौधों, जंगलों के बारे में कितना अच्छे तरीके से लिखा है, ठीक है।
अब चलिए ज़रा इसके क्वेश्चन आंसर को समझ लेते हैं। सबसे पहले सवाल आता है अति लघु उत्तरीय मुख्तसर तरीन सवालात का। सबसे पहला सवाल है, Chakbast का इंतकाल कब और कहाँ हुआ? तो Chakbast का इंतकाल कब हुआ था? उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में ही, जब वो स्टेशन पर, स्टेशन के ट्रेन पर बैठे थे। और कब हुआ? तो सात बजे शाम को हुआ, ठीक है। तो ऐसे लिखेंगे, Chakbast का इंतकाल उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी को सात बजे शाम को हुआ था, ठीक है। दूसरा सवाल है, Chakbast ने कौन कौन सी डिग्रियां हासिल की? तो Chakbast ने सबसे पहले उन्नीस सौ पाँच ईस्वी में बीए पास किया, उन्नीस सौ आठ ईस्वी में वकालत का इम्तहान पास किया और फिर उन्होंने वकालत करना शुरू कर दिया, ठीक है। तीसरा सवाल है, Chakbast का इंतकाल किस बीमारी से हुआ? तो ये तो मैं आप लोगों को बता दी, Chakbast का इंतकाल फालिज, दिमाग पर फालिज मारने की वजह से हुआ, ठीक है। फालिज का हमला हो गया उनके दिमाग पर। चार नंबर सवाल है, Chakbast की कौन सी nazm हमारे निसाब में शामिल है? यानी कि Chakbast का कौन सा nazm हमारे इस बुक में शामिल है? तो अभी आप लोग जो पढ़े Manajire qudrat, ठीक है, अभी आप लोगों को इसका मतलब समझ में आ गया होगा ना, Manajire qudrat का क्या मतलब है। सीन्स ऑफ नेचर, प्रकृति का दृश्य, कुदरत का मंजर, ठीक है। पांचवा सवाल है, Chakbast का पूरा नाम क्या था? तो Chakbast का पूरा नाम मैं बताई थी panditbarjnarayan, ठीक है। अब आती है मुख्तसर सवालात की बात, यानी कि लघु उत्तरीय। पहला सवाल है, Chakbast के बारे में पांच जुमले लिखिए, यानी कि Chakbast के बारे में आप लोगों को पांच सेंटेंस में लिख देना है, वो आप लोग खुद से लिखेंगे, ठीक है। दूसरा सवाल है, जदीद उर्दू nazm की मुख्तसर तारीफ़ कीजिए, मतलब इसमें आप लोगों को बताना है nazm किसे कहते हैं, nazm का तारीफ़ और तौसीफ़ बयान करना है। तो मैं आप लोगों को nazm किसे कहते हैं वो बता ही चुकी हूँ, तो आप अपने हिसाब से पांच सेंटेंस में लिखेंगे, ठीक है। तीसरा सवाल है, ज़ेर निसाब nazm में शायर ने कहाँ की मंजर निगारी की है? मतलब इस सवाल के कहने का मतलब ये है कि जो ज़ेर निसाब nazm है, आप लोगों के बुक में ये जो nazm है, इसमें जो nazm निगार हैं जो इस चैप्टर को लिख रहे हैं, ये कहाँ का दृश्य दिखाया है? तो ये देहरादून का दृश्य दिखाया है, देहरादून का मंजर दिखाया है कुदरत का, ठीक है। चार नंबर सवाल है, nazm के अज्ज़ाए तरकीबी पर रोशनी डालिए, यानी कि nazm में कौन कौन सी चीज़ें इंपॉर्टेंट होती है वो आप लोगों को बताना है। तो सबसे पहली चीज़ तो मौजू होना चाहिए, कोई भी टॉपिक होना चाहिए nazm में कि उस टॉपिक पर लिखा जाए nazm को। जैसे कि हमारे Chakbast साहब हैं, वो टॉपिक क्या लिए लिए थे, Manajire qudrat, और इसी पर उन्होंने वो nazm लिख दिया था। तो कोई भी टॉपिक होना चाहिए, मौजू होना चाहिए nazm लिखने का। दूसरी चीज़ ये होनी चाहिए कि उसमें तसलसुल होना चाहिए, मतलब उसके बारे में लगातार बातें लिखी होनी चाहिए, और ऐसा होना चाहिए कि अगर एक लफ्ज़ को हटा दिया जाए ना तो वो nazm क्या हो जाए, बिगड़ जाए, ठीक है। मतलब ऐसे उसको सजाना है कि वो लगातार मतलब क्रम में कंटिन्यूअस हो, ठीक है। इस तरह आप लोगों को ये दो चीज़ें लिख दीजिएगा, अज्ज़ाए तरकीबी। क्या लिखेंगे सबसे पहला में, nazm में मौजू होना चाहिए और दूसरा nazm में तसलसुल होना चाहिए, ठीक है।
अब बात आती है तवील सवालात का, यानी कि दीर्घ उत्तरीय प्रश्न का। सबसे पहला सवाल है, nazm Chakbast की nazm निगारी का फ़नी जायज़ा लीजिए। लीजिए Chakbast के बारे में लिखना है कि वो कैसे nazm निगारी किए थे, यानी कि वो कैसे nazm को लिखा करते थे, पोएम कविता को कैसे लिखा करते थे, ठीक है। तो ये आप लोग 10-15 सेंटेंस में लिख देंगे। दूसरा सवाल है, जदीद nazm की तारीफ़ करते हुए उसके इर्तिक़ाई जायज़ा लीजिए। मतलब nazm के बारे में आप लोगों को तारीफ़ करना है और उसमें आप लोगों को बताना है उसके विकास के बारे में कि nazm का कैसे विकास हुआ, ठीक है। तीसरा सवाल है, ज़ेर निसाब nazm Manajire qudrat का मरकज़ी ख़याल पेश कीजिए। मतलब जो आप लोगों के बुक में ये nazm है Manajire qudrat, इसके बारे में थीम आप लोगों को बताना है कि इसको पढ़कर आपको क्या ख्याल आया, ठीक है, ये आप लोगों को बताना है। तो ये आप लोग खुद से बता देंगे, nazm में तो ऑलरेडी समझा चुकी हूँ, तो खुद से 10-15 सेंटेंस में लिखना है। चार नंबर और लास्ट सवाल है, सही मसरूओं का जोड़ा लगाइए। देखिए यहाँ पर हिंदी में आता है ना मिलान करने वाला, यहाँ पर मिलान करना है, वही nazm को लिखे हैं ना उसी को मिलान करना है। अलिफ में दिया है फ़ज़ाए कोह में ऐसी हवा समाती है, ये किससे पेयर इसका लगेगा, किससे जोड़ा लगेगा? फ़ज़ाए कोह में ऐसी हवा समाती है, बशर की रूह को राहत की नींद आती है, यानी कि अलिफ का तीन नंबर में चला जाएगा, ठीक है। बे का क्या है, यह राग वह जो, यह राग है वह जो मिज़राब का असीर नहीं, यह हर्फ कान के पर्दों में गौशगीर नहीं, यानी कि बे का आप अलिफ में लेकर चले जाइएगा, ठीक है। जीम नंबर है, जुदा किसी से भी हस्ती का अपने राज नहीं, कुछ आबशार में और हम में इम्तियाज़ नहीं, ठीक है। तो जीम का आप लोग फोर नंबर में लेकर चले जाइएगा, मिला दीजिएगा। और लास्ट बच रहा है दाल, बस एक आलिम हो चार समत तारी है, न शोर व शर है न दुनिया की आह वजारी है। तो दाल का आप दो नंबर में लेकर चले जाएंगे। इसी के साथ आप लोगों का ये चैप्टर नंबर 17 कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम लोग चैप्टर नंबर 18 को स्टार्ट करेंगे और उसको भी बहुत अच्छे तरीके से क्लियर करेंगे। यहाँ तक स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं, लीजिए फटाफट। तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही। इस चैप्टर से रिलेटेड कोई भी कंफ्यूजन हो आप हमें कमेंट कर कर पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने पड़ोसियों के पास, अपने दोस्तों के पास, और हाँ चैनल को सब्सक्राइब कर कर रखिए ताकि जो भी मैं वीडियो अपलोड करूँ आप तक सबसे पहले पहुँचे। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ, तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।